ये वीडियो TDP के बारे में है, जो कि CPU के रिलेटेड एक टॉपिक है। TDP यानी कि Thermal Design Power. एग्जैक्टली ये चीज़ काम कैसे करती है उसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स, कभी भी आपने इंटरनेट पे ये चीज़ देखी होगी या फिर कहीं पर भी CPU के बॉक्स के ऊपर कि एक TDP मेंशन किया जाता है और वो मेंशन किया जाता है 150W, 125W, 65W, 105W और ऐसे ही अलग-अलग TDP को मेंशन किया जाता है। और काफ़ी लोग इस चीज़ से धोखा खा जाते हैं कि ये जो TDP है ये दिखा रहा है कि ये जो CPU है वो कितना पावर कंज्यूम करेगा, बट एक्चुअली में ऐसा है नहीं, ये इस चीज़ का मेंशन नहीं करता। दोस्तों, TDP इस चीज़ का मेंशन करता है कि आपका जो CPU है वो कितना हीट जनरेट करेगा और उस हीट जनरेट करने के हिसाब से आपको कौन सा हीट सिंक परचेस करना चाहिए। जितना अच्छा आप हीट सिंक परचेस करोगे आपका CPU उसी हिसाब से ही ठंडा रहेगा और जितना ज़्यादा आपका CPU ठंडा रहेगा वो उतने ही अच्छे से काम कर पाएगा। I hope so आपको ये जो मैंने अभी कहा वो समझ आ गया होगा। नहीं समझ आया हो तो वापस से ये पोर्शन रिपीट करके एक देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, मैंने तो आज तक मार्केट में 20 TDP से लेकर 280 तक TDP तक देखा हुआ है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप एक CPU को देख सकते हो जो कि है Intel Core i5 11th generation का ये CPU है और इसके पीछे यहाँ पे लिखा हुआ है F और ये 2.6 गीगाहर्ट्ज का है। अब ये जो CPU है इसके अंदर इसका हीट सिंक intel का खुद का हीट सिंक साथ में मिल जाता है, बट intel के जो के वाले वर्जन्स होते हैं CPU के, उनमें intel का खुद का हीट सिंक नहीं मिलता, हमको अलग से परचेस करना रहता है मार्केट से हीट सिंक और हम तब यहाँ पे इसको लगा सकते हैं। और ऐसा क्यों है? क्योंकि जो के वाले वर्जन है intel के वो ओवरक्लॉक हो सकते हैं और वो थोड़े महंगे होते हैं और उनमें जो गीगाहर्ट्ज होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, और जब गीगाहर्ट्ज ज़्यादा होता है तब आपका CPU वो ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है और ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करने की वजह से उसका जो हीट सिंक है वो हमें अच्छी क्वालिटी का और थोड़ा महंगा चाहिए हो सकता है। सो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है। अब मैं आपको नेक्स्ट CPU दिखाना चाहूँगा, वो है AMD का थ्रेडरिपर 3990X। ये 2.9 गीगाहर्ट्ज का CPU है, बट इसका जो कोर काउंट है वो 64 है, मतलब इंसेनली ज़्यादा कोर्स है इसमें और ये ज़्यादातर जो बहुत ही ज़्यादा हाई एंड काम होते हैं उसके लिए यूज़ किया जाता है। और इसका अगर मैं TDP की बात करूं तो वो 280 वॉट की TDP इसको चाहिए होती है। इसका मतलब अगर आपको ये CPU परचेस करना हो तो आपको मिनिमम वाटर कूलिंग जैसा कोई हीट सिंक परचेस करना पड़ेगा, नहीं तो ये जो CPU है वो ठंडा नहीं हो पाएगा। सो I hope friends, मैंने आपको जो जितना भी कॉन्सेप्ट है ये TDP को लेके वो एकदम सिंपल ले मैन लैंग्वेज में समझा दिया है।